रहा है। हाँ ये बात सत्य है कि सब कोई बोलता है कि कोई तो वीर पैदा हो जाए, लेकिन एक कोई नहीं सोचता कि मेरे घर में वीर पैदा हो जाए।
आज का नेता जो भी बिहार में जाते हैं, जय श्री राम कहते हैं, मंदिर जाते हैं।
भारत के लिए और आपके बच्चों का भविष्य बनाने के लिए, अपने बच्चों का भविष्य जो आने वाले समय में संपत्ति थी उनको बेच के आपके बच्चों का भविष्य बनाने के लिए लड़ रहे हैं। अपनी हाथ को आहुति दे दे, मोदी जी के भाषा में दिव्यांग बोला जाएगा। इन लोगों के लिए अगर आज आप लोग आगे नहीं रहेंगे, इनका साथ नहीं देंगे और इस इतने बड़े क्रांतिकारी को देखने के बाद अगर आप आगे नहीं आते हैं, लड़ने वाले का साथ नहीं देते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है Dileep kuahwaha और आप देख रहे हैं DDC NEWS. और अभी मैं मौजूद हूं बुलडोजर बाबा के राज अयोध्या में और मेरे सामने जो देख रहे हैं यही बिमल मंडल जी हैं और ये जो बगल में देख रहे हैं इनकी ये धर्म पत्नी है जो साथ साथ में रह रहे हैं। अच्छा, एक बात बताइए, भ्रष्टाचार से लड़ते लड़ते आप तो थक चुके थे और अच्छा फिर आप हाथ काटने के लिए श्री राम नगरी को ही क्यों चुने?
देखिए, आज का नेता जो भी बिहार में जाते हैं, जय श्री राम कहते हैं, मंदिर जाते हैं, मस्जिद भी जाते हैं और मंदिर जाते हैं तो वो राम का नाम भी लेते हैं, आवाज उठाते हैं जनता को कि जय श्री राम कहिए और जय श्री राम बोलते हैं। और हमने भगवान पुरुषोत्तम राम जी का सौगंध दिए थे कि 1 अक्टूबर 15 जून को, 15 जून 2022 को माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी को आवेदन में लिख करके दिए थे कि 1 अक्टूबर तक सिमरवनी पंचायत का जांच सीबीआई से करके सार्वजनिक किया जाए, नहीं करने पर भगवान पुरुषोत्तम श्री राम जी की सौगंध जिस हाथ से हम आवेदन लिखे हैं उस हाथ को काट कर खून से सने पन्ना को लाल कर देंगे। यही आवेदन माननीय प्रधानमंत्री जी को 17 जून 2022 को दिए और उसमें भी लिखे कि 1 अक्टूबर 2022 तक सीबीआई का जांच करके सार्वजनिक नहीं किया गया सिमरवनी पंचायत में तो भगवान पुरुषोत्तम श्री राम जी की सौगंध जिस हाथ से आवेदन लिखे हैं उस हाथ को काट कर खून से सने पन्ना को लाल कर देंगे।
अरे देखिए, ये बात सही भी हो गया कि आपको लगता हो कि नहीं किए हैं तो ये सामने प्रूफ है, ये सबूत है, जो एविडेंस बोला जाता है ना, आप लोग मांगते हैं, एविडेंस है कि हम खून को सन्ने पन्ने से लाल कर दिए हैं। ये देख लीजिए, फाइल इतना मोटा है और सिर्फ और सिर्फ एक करप्शन से जुड़ा हुआ है और इसमें सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार से भरे हुए पन्ने को भरा गया कि आखिर कैसे किया जाता है। अच्छा, एक बात बताइए, जब हाथ काटे, सुने हैं कि बहुत सारे आपके जमीन बिक गए हैं, तो क्या उस समय अपने बाल बच्चे जो बेटियां हैं, पत्नी है, इन सब लोगों के बारे में नहीं सोचे कि हम अपने बच्चों के लिए भी कुछ जमीन खरीदना चाहिए आपको? तो भ्रष्टाचार के लड़ने के लिए आप बेच दिए इन लोगों को, देखिए क्या गुजरता होगा आपके बच्चे के ऊपर या पत्नी को, इन सब चीजों का आप सोचे कि नहीं उस समय?
बिहार में ऐसे 30% व्यक्ति हैं जिनके पास अपना जमीन नहीं है या है तो पचास डिसमिल से कम जमीन है, उनका भी गुजर चल रहा है। उनका योजना जो लूटा जाता है, हम उनको देखते हैं कि जिस व्यक्ति के पास जमीन नहीं है या किसी को पर्चा बना हुआ है, किसी के पास पचास डिसमिल से कम कम जमीन है, अगर उनका बाल बच्चा का गुजर अगर चल सकता है तो मेरा भी बाल बच्चा का गुजर चलेगा। जो जन्म लिया है वो व्यक्ति किसी न किसी तरह से कमा करके जैसे भी हो, लेकिन वो अपना गुजर करेगा। हमारा बाप दादा का पूर्वज का जो जमीन था आज जो लगा है, किसी व्यक्ति के पास अगर दस एकड़ जमीन है वो बेच करके अपने कार्यकाल में खा जाते हैं, लेकिन हमने देश के लिए लगाए हैं। अस्सी प्रतिशत बिहारवासी का जो योजना गबन होता है जो धरातल पर, उनके लिए लगाए हैं। तो हमारा पूर्वज भी आज जो गया है, ऊपर गया है, उसका भी आत्मा आज गर्व कर रहा होगा कि नहीं, मेरा एक ऐसा जन्म लिया है जो अपने लिए नहीं देखा है, वो गरीब के लिए देखा है कि मेरा जो जमीन हम संपत्ति छोड़ करके आए हैं उसको मतलब जो है वो आज बेच करके और देश के लिए लड़ रहा है। तो यही मेरा संतुष्टि होगा, मेरा आत्मा भी संतुष्टि होगा और मेरा पूर्वज का भी आत्मा संतुष्टि होगा। इससे हमको कोई दुख नहीं है कि मेरा बाल बच्चा का गुजर, मेरा बाल बच्चा जैसे आम आदमी का, गरीब का बाल बच्चा जी जो रो, रोजमर्रा का मजदूरी करके भी गुजर करता है, तो यही हम सोच करके मतलब आज यहाँ तक हम पहुंचे हैं कि मेरा बाल बच्चा मतलब वो भी यही सोचेगा कि मेरा नसीब में जो पूर्वज का जगह जमीन था वो बेच करके लगा दिया है, तो चलो मजदूरी ही करना अगर लिखा है तो वो मजदूरी करेगा, लेकिन हमको उससे कोई दिक्कत नहीं है।
देखिए, देशवासियों से कहना चाहता हूं कि आप लोग क्रांतिकारी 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 ढूंढते हैं, जो क्रांतिकारी थे उनका नाम लेते हैं, लेकिन आज के वर्तमान समय में ये वीर क्रांतिकारी हम लोग को सामने है, आज मेरे कैमरे के सामने बैठे हुए, क्योंकि भ्रष्टाचार के खिलाफ खुलेआम चैलेंज दे के लड़ रहे हैं, तो इनको भी जय हिंद बोलिए और इनको और आगे लड़ने के लिए आप लोगों को भी साथ देना होगा और जैसा हो इनका भी मदद किया जाए ताकि ये और दो गुनी नहीं दस गुना ताकत के साथ और लड़ सके। तो आप क्या कहना चाहिएगा जो देश के नागरिक हैं, जो कहते हैं कि ना हम वीर क्रांतिकारी खोज रहे हैं, किसी के घर में पैदा नहीं हो रहा है। हाँ, ये बात सत्य है कि सब कोई बोलता है कि कोई तो वीर पैदा हो जाए, लेकिन एक कोई नहीं सोचता कि मेरे घर में वीर पैदा हो जाए। लेकिन आप अगर एक हो गए हैं तो क्या देशवासी से क्या कहना चाहिए चाहिएगा और आप क्या विनती कीजिएगा कि वो लोग भी आगे आए, इस काम में हाथ बटाए?
देखिए, मानव जोनी सबसे उत्तम जोनी है और मानव जोनी का दूसरे का भला जो करता है वही सबसे उत्तम पूजा है। जो अपने से निहत्था को सहयोग करता है वो सबसे उत्तम मतलब कहा गया है पूजा में। तो इसलिए हम बिहारवासी को कहने के लिए चाहते हैं कि अगर धरती पर मानव जोनी में जन्म अगर लिए हैं तो आप लोग आवाज उठाइए। गरीब का जो योजना गबन होता है, आपके आगे में जो सड़क ढलाई होता है, सड़क पिचिंग होता है, वृक्षारोपण में जो गबन किया जाता है, गरीब का अधिकार जो मारा जाता है, आप लोग को जिस रास्ते से आप गुजरते हैं, पुल पुलिया कलवर्ट जो बनते हैं, इसमें करप्शन जो होते हैं, इस पर आप लोग आवाज उठाइए और हमको साथ दीजिए। और बिहार से करप्शन मतलब जो है खत्म जिस रोज अगर हो जाएगा, उस रोज बिहारवासी को सबको संतुष्टि मिलेगा। जिसको नहीं भी संपत्ति है, अगर उसका अधिकार अगर उनको मिलेगा तो उसका आत्मा संतुष्टि मिलेगा और आत्मबल उसको मनोबल बढ़ेगा। और पूजने वाले जो ईश्वर को पूजते हैं वो ईश्वर कहीं नहीं है, वो ईश्वर मानव के आत्मा में है। जो दूसरे व्यक्ति को अगर दूसरे व्यक्ति भूखे अगर हैं, अगर उसको अगर आप कभी भोजन खिला करके अगर देखिए, आपको कितना सुकून मिलता है। इससे आगे हम क्या कहेंगे।
तो ये सोचिए और थोड़ा सा दो मिनट अपनी दिमाग को शांति करके सोचिए कि जो व्यक्ति समाज के लिए, बिहार के लिए, भारत के लिए और आपके बच्चों का भविष्य बनाने के लिए, अपने बच्चों का भविष्य जो आने वाले समय में संपत्ति थी उनको बेच के आपके बच्चों का भविष्य बनाने के लिए लड़ रहे हैं, अपनी हाथ को आहुति दे दे, मोदी जी के भाषा में दिव्यांग बोला जाएगा। इन लोगों के लिए अगर आज आप लोग आगे नहीं रहेंगे, इनका साथ नहीं देंगे और इस, इतने बड़े क्रांतिकारी को देखने के बाद अगर आप आगे नहीं आते हैं, लड़ने वाले का साथ नहीं देते हैं, तो सच में इंसान इंसान आपको इंसान नहीं बोला जाएगा। ये बोला अगर इंसानियत किसी के, के अंदर है तो मदद कीजिए, आगे आइए। और देखिए बगल में जो बैठी हैं इनकी ये पत्नी है, इनके ऊपर क्या गुजरता होगा और इनसे भी आप बात करेंगे। ये पहली बार मैं इनको पत्नी के दिखाने जा रहा हूं कि इनको अब जो दुख दर्द होगा ये अपने पति के साथ कैसे गुजारती होंगी, क्या बीतता होगा जिस समय ये लड़ रहे हैं, हाथ काट चुके हैं, और इनको संतुष्टि कैसे है, क्योंकि आज के महिलाओं को संतुष्टि ही नहीं होता है, लेकिन ये इतनी संपत्ति बेचने के बाद भी ये कैसे संतुष्ट हैं और इनके साथ दे रही हैं, तो इनसे जानने का प्रयास करते हैं। अच्छा, एक बात बताइए कि आपके पति हाथ काट लिए हैं, सारे देश देख रहा है और आपको कुछ दिक्कत नहीं होता और संतुष्टि है इन सब चीजों से?
हम सब चीज़ से संतुष्टि हैं।
सभी चीज से संतुष्ट है। अच्छा, आपके जो आने वाला बच्चा है उनके आगे का जो जमीन है बिक गया, हम देखे हैं, दिखाए हैं कैमरा में आपको पहले वीडियो में कि आपका घर भी नहीं बनवाए हैं, यानी कहने का मतलब कि अपने लिए कुछ आप लोग नहीं किए हैं, लेकिन और पति और पत्नी मिल के अब ये लड़ाई लड़ रहे हैं क्योंकि इनके साथ पत्नी आपकी दे रही की साथ।
पूरा मेरा फैमिली जो भी है सब साथ दे रहे हैं और कभी कभी अगर दिक्कत भी हुआ तो मेरा रिश्तेदार सब भी सहयोग करते रहा है। मतलब सबको हम समझाएं कि हम जीवन में कुछ लेकर नहीं आए हैं, नहीं लेकर के जाएंगे। मेरा कर्म ही मेरा साथ जाएगा। ये कर्म को आप लोग सहयोग कीजिए। मेरा।
और इन लोगों को मैं जय हिंद बोलना चाहता हूं, क्योंकि ये लोग उस पात्र हैं और जितने लोग इनकी मदद कर रहे हैं उन सभी लोगों को जय हिंद बोल रहा हूं, क्योंकि आप लोग एक वीर क्रांतिकारी का सपोर्ट कर रहे हैं और मदद कर रहे हैं। अच्छा, एक और बात बताइए, जब ये हाथ काटे तो उसके पहले आपको सच में पता नहीं था क्या?
नहीं, पता नहीं था।
अच्छा, जब पता चला तो आपको क्या लगा कि ये सच में काट लिए होंगे?
हम लोग को तो पता चला कि कट गए तो हम तो सुने कि नहीं ये बचने वाला था। तब।
बचने वाले नहीं थे, लेकिन कैसे भी भगवान ऊपर वाले के कृपा की ये बच गए और आज आपके सामने हैं। अगर ये नहीं होते तो इनके ऊपर क्या गुजरता है, ये आप लोग जो महिलाएं होंगी वो समझ सकती हैं और बिहार के लोग समझ सकते हैं।